वेलकम, हमारे सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट इंटीग्रल क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? Integral of a into sine cube x plus b into cos cube x upon sine square x into cos square x into d x. आप बने रहें वीडियो एंड तक स्टूडेंट जी, हम आपको बहुत ही अच्छे से सिखा देंगे। सो एक एक स्टेप पे हम आपका डाउट क्लियर करते जाएंगे। आप बने रहें वीडियो एंड तक। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। ओके, तो यहाँ पे क्या होगा, देयरफॉर आई इक्वल टू यहाँ पे इंटीग्रल ऑफ, आप देखिएगा हम कितना इजी यहाँ पे आसान कर देंगे, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, इतना डिवाइड इतना कर लेंगे, आई मीन पहले देखिए यहाँ पे a into sine cube x और यहाँ पे क्या करेंगे भाई, upon sine square x into cos square x, ठीक है। फिर ये वाला प्लस, तो ये वाला प्लस, फिर b into cos cube x upon यहाँ पे sine square x into cos square x, ठीक है। ऐसे कर लेंगे, ऐसे कर लेंगे इंटू डी एक्स। अब देखिए हमने क्या किया, आप थोड़ा समझिए यहाँ पे देखिए नीचे वाला सेम टू सेम लिख दिया, मतलब ये डिवाइड ये कर लिया, फिर प्लस देके ये डिवाइड ये कर लिया, ठीक है ना। इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, आई मीन जो हम लोग बचपन में पढ़ाई क्या करते थे, भिन्न के जोड़, इस, उस तरह से करेंगे तो यहीं पहुंच जाएंगे। कुल मिला के इसको हम इतना लिख सकते हैं, ठीक है ना। ओके, क्लियर आया ना जी, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, नीचे में साइन स्क्वायर एक्स है और यहाँ पे साइन क्यूब एक्स है, मतलब यहाँ पे साइन एक्स तीन गो है तो यहाँ पे दो गो है, तो कैंसिल हो जाएगा भाई, दो गो, दो गो कैंसिल हो गया तो ये दो गो कैंसिल हो गया, मतलब यहाँ पे तीन गो है, तीन गो में से दो गो गायब हो गया तो एक गो रह गया, तो इसलिए यहाँ पे हम साइन एक्स रहने देते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए कॉस क्यूब है और यहाँ पे कॉस स्क्वायर है, तो ये और ये कैंसिल हो गया, ये वो कॉस एक्स बच गया, ठीक है ना। इसके बाद देखिएगा बहुत इजी है, बहुत इजी है। आई इक्वल टू इसके बाद हो जाएगा इंटीग्रल ऑफ, यहाँ पे क्या अपर में क्या रहा, अपर में रहा ए इंटू साइन एक्स और नीचे क्या रहा कॉस स्क्वायर एक्स, ओके। फिर प्लस अपर में बी इंटू कॉस एक्स, एक ही को कॉस रहा एक ही को साइन रहा, अपन में यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमारा साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, into d x, clear, okay. इसके बाद देखिए नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसमें इंटीग्रल ना ये वाला फार्मूला लाइक अप्लाई करेंगे, integral of u plus v रहे जिसको हम लिख सकते हैं, यहाँ पे dx रहे जो भी, तो इसको हम लिख सकते हैं integral u dx plus integral v dx, ठीक है। तो यहाँ पे ये फार्मूला अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या मिल जाएगा, लाइक यहाँ पे मिल जाएगा आई इक्वल टू, देखिएगा यहाँ पे इंटीग्रल ऑफ ए और यहाँ पे into sine x upon cos square x d x.
फिर प्लस इंटीग्रल ऑफ इसमें इंटीग्रल लगाएं, फिर इसमें भी इंटीग्रल लगाएंगे, तो यहाँ पे b into cos x upon ये मिल गया sine square x d x. ठीक है, हमने क्या किया भाई, इस पैरेंथेसिस को ओपन कर लिया, आई मीन इंटीग्रल दोनों में लगा लिया डी एक्स सहित, ठीक है ना। ओके, इसके बाद इसके बाद देखिएगा देयरफॉर I equal to ये, ये हमारा क्या है कांस्टेंट, कांस्टेंट हम बाहर लेंगे इंटीग्रल के बाहर, तो इंटीग्रल ऑफ यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे हमारा sine x upon cos square x रह गया, तो एक साइन एक्स यहाँ कर लेते हैं, sine x upon cos square है मतलब कॉस दो को है, तो एक इसमें ले लेते हैं cos x into one by cos x कर लेते हैं इंटू डी एक्स। ठीक है, देखिए हमने क्या किया, ये तो कांस्टेंट ले लिया, तो साइन एक्स एक लिख दिया यहाँ पे, और यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स एक कॉस इसमें ले लिया, और एक यहाँ पे वन बाई कॉस एक्स कर लिया, तो अब इतना का फार्मूला हो जाएगा, इतना का फार्मूला हो जाएगा, फिर प्लस है तो प्लस, फिर यहाँ पे बी कांस्टेंट बी हम बाहर कर लिया, इंटीग्रल ऑफ यहाँ पे क्या होगा कॉस एक्स अपॉन यहाँ पे साइन दो को है तो एक को इसमें दे देते हैं साइन एक्स और एक वन बाय साइन एक्स कर लेते हैं, ठीक है, इंटू डी एक्स, इतना का फॉर्मूला हो जाता है। अब देखिए आप, देखिए बहुत ही ईजी है, देयरफॉर I equal to A और यहाँ पे इंटीग्रल ऑफ अब sine x upon cos x, it means आप ऑलरेडी जानते हो टेन एक्स होता है, फिर into one upon cos x it means sec x होता है, आप ऑलरेडी जानते हो डी एक्स, फिर ये प्लस है तो प्लस बी और यहाँ पे इंटीग्रल अब cos x upon sine x it means cot x आप ऑलरेडी जानते हो into one by sine x it means cosec x into d x, जो कि आप ऑलरेडी जानते हो, ठीक है। इसके बाद I इक्वल टू ए और यहाँ पे देखिए इसका इंटीग्रेशन ऑलरेडी होता है tan x into sec x का इंटीग्रेशन क्या होता है, होता है सेक एक्स, तो यहाँ पे सेक एक्स हो गया, फिर ये प्लस है तो प्लस, ये बी है तो बी। अब इतना का इंटीग्रल क्या होता है, होता है माइनस कोसेक एक्स होता है, प्लस कांस्टेंसी इंटीग्रल होने के बाद, इंटीग्रल होने के बाद प्लस कांस्टेंसी क्यों देते हैं इस पर हम ऑलरेडी वीडियो बना दिए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप चाहो तो उनको भी देख सकते हो, सीख सकते हो। देयरफॉर इतना, तो देयरफॉर I इक्वल टू हमको मिल गया ए इंटू सेक एक्स और इस माइनस को हम यहाँ कर लेते हैं, बाहर कर लेंगे तो minus b into cosec x plus constant c, ये हमारा आपका फाइनल रिजल्ट दे गया। लुक है डियर स्टूडेंट जी, आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, रिपीट हुए हैं, सो मोस्ट इंपॉर्टेंट पांच अंक का क्वेश्चन है, यहाँ पे स्क्रीन पे आ रहे हैं साइड में, आप इन वीडियो को जरूर देख लीजिए।